अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों को cream cheese frosting की रेसिपी दूंगी। इस frosting को कॉमनली रेड वेलवेट या फिर Carrot Cake के साथ इस्तेमाल किया जाता है। Frosting बनाने के लिए आपको चाहिए एक कप ठंडी heavy cream या double cream, दो tbsp पिसी हुई चीनी, वन टीस्पून vanilla extract. इसके अलावा 250 ग्राम रूम टेम्परेचर पे cream cheese का एक बार चाहिए होगा और इसके अलावा वन एंड हाफ कप पिसी हुई चीनी आपको मज़ीद चाहिए होगी। सबसे पहले मीडियम स्पीड पे heavy cream को दो मिनट के लिए बीट कर लें। अब इसमें पिसी हुई चीनी और vanilla extract ऐड करके इसको हाई स्पीड पे दो से तीन मिनट के लिए बीट करें और आपने इसको ओवर बीट नहीं करना है वरना ये बटर बन जाएगा और आपकी icing जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो इसकी शक्ल कुछ इस तरह से होनी चाहिए और अब आप इसको निकाल के एक बोल में साइड पे रख लें। अब इसी सेम बोल में रूम टेम्परेचर पे जो cream cheese है इसको आप बीट करेंगे स्लो स्पीड पे, इतना कि ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए। अब आहिस्ता आहिस्ता इसमें पिसी हुई चीनी शामिल करते जाएं, जैसे three to four tablespoon, और आप इसको साथ में ही बीट करते जाएं। Cream cheese और पिसी हुई चीनी यहाँ अच्छे से मिक्स हो चुकी है और आप इसका टेक्सचर देख लें, कुछ इस तरह का होना चाहिए। अब लास्ट स्टेप में cream cheese में विप की हुई heavy cream को आप दो से तीन हिस्सों में ऐड करें और इसको फोल्ड करें। अब बाकी की भी heavy cream ऐड करके इसको फोल्ड कर लें और आपने पूरी heavy cream एक साथ ऐड नहीं करनी है। तो ये कर लेने के बाद आप इसको फ्रिज में रख दें तकरीबन थर्टी टू फोर्टी मिनट और इसके बाद आप इसको केक की फिलिंग या frosting के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी बहुत ही आसान cream cheese frosting की रेसिपी। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही आसानी से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं केक के लिए और cupcakes के लिए। मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।